एक गांव था, उस गांव में एक महाजन था। महाजन बहुत ज़्यादा लालची था। पैसे के प्यार में पूरी तरह से पागल था। वह पैसे के अलावा किसी भी चीज़ को महत्व नहीं देता था, ना किसी रिश्तेदार को, ना ही किसी घर परिवार के सदस्य को। दोस्त बहुत थे उसके, लेकिन किसी को भी समय नहीं दे पाता था। अक्सर इसके घर वाले इसको बहुत समझाते कि जिंदगी में पैसे के अलावा और भी चीज़ों का महत्व है, किंतु महाजन इस बात को समझ नहीं पाता था और वह वैसे ही निरंतर पैसे और व्यापार में अपने आप को व्यस्त रखता था। परिवार द्वारा या रिश्तेदारी में कहीं पर भी यदि कोई प्रोग्राम होता था तो महाजन वहां पर कभी नहीं जाता था। एक बार की बात है, इसके सभी परिवार वाले और कुछ यार दोस्त घूमने की योजना बनाते हैं, लेकिन महाजन साफ मना कर देता है कि मैं नहीं जा पाऊंगा। महाजन अपनी बेटी से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। बेटी के बहुत ज़्यादा आग्रह करने पर यह साथ चलने को तैयार हो जाता है, लेकिन यह भी तय कर लेता है कि शाम को जल्दी वापस आ जाएंगे ताकि मैं आने के बाद अपना काम कर लूँगा। और महाजन उनके साथ चला जाता। सारा परिवार और महाजन के कुछ दोस्त अपने परिवारों के साथ सफ़र पर निकल जाते हैं। सफ़र उनके घर से करीब 160 किलोमीटर का था। पहुंचते पहुंचते दोपहर हो जाती है। सभी लोग पूरी तरह से थक चुके थे, इसलिए एक धर्मशाला लेते हैं। वहां पर सभी स्नान आदि करके पूर्ण रूप से ताजगी का अनुभव करते हैं। उसके बाद सभी अपने लिए प्रसाद लेते हैं और चल पड़ते हैं मंदिर की तरफ। महाजन पूछता है, आखिर तुम लोग आए कहाँ हो? मेरे समझ में कुछ भी नहीं आ रहा। कोई कुछ नहीं बोलता और सिर्फ लगातार चलते रहते हैं। थोड़ी दूरी पर चलने के बाद ही मंदिर का दरवाजा दिखाई देता है। वहां पर देखते हैं तो भक्तों की अपार भीड़ लगी हुई थी। यह देखकर महाजन भी चौंक जाता है। ऐसा कौन सा देवी या देवता है जिसके लिए भक्तों की इतनी ज्यादा भीड़ लगी हुई है? यह सोचते सोचते वह लगातार आगे बढ़ता रहता है। जैसे जैसे यह लोग भक्तों की भीड़ के पास पहुंचते हैं, जय श्री श्याम, जय श्री श्याम, तीन बाणधारी की, haare ka sahara की, शीश के दानी की, लखदातार की जय जयकार के नारे सुनाई पड़ने लगते हैं।
भक्तों के अंदर चलते चलते महाजन भी उन जयकारों में इतना खो जाता है कि बरबस ही इसके मुख से भी जय जयकार निकलनी शुरू हो जाती है। अब महाजन भी जयकारे लगाते हुए आगे बढ़ता चला जाता है। जयकारे लगाते लगाते महाजन इतना खो जाता है उन जयकारों में कि अपनी व्यस्तता को भूल जाता है और पूरी तरह से श्याम रंग को पहन लेता है और जोर जोर से खुद ही जयकारे लगाने लगता है। जिस महाजन ने अभी तक श्याम बाबा को देखा भी नहीं था, वह महाजन जोर जोर से जयकारे लगाने लग जाता है। मंदिर के पास जैसे ही वह पहुंच जाता है, मंदिर की सीढ़ियों पर चलते चलते वैसे ही लगातार जयकारे लगाते हुए वह एकदम श्याम दरबार के सामने पहुंचता है। जैसे ही अपनी बारी आने पर यह श्याम बाबा के लिए प्रसाद और फूल चढ़ाने लगता है, इसके नजर श्याम प्रतिमा पर पड़ती है। यह देखकर चौंक जाता है कि वहां सिर्फ श्री श्याम का शीश दिखाई दे रहा है, नीचे शरीर का हिस्सा वहां पर विराजित नहीं है। यह सब देखकर महाजन से रुका नहीं जाता और वहां पर विराजमान पंडित जी से पूछ लेता है, यह कैसी लीला है, सिर्फ शीश यहाँ पर दिखाई दे रहा है, प्रभु का पूरा शरीर कहाँ पर है? पुजारी जी श्री श्याम की पूरी कहानी महाजन को विस्तार से सुनाते हैं। महाजन सुनते सुनते बहुत जोर जोर से रोने लग जाता है। पंडित जी मोर छड़ी का झाड़ा महाजन के लगाते हैं और जैसे ही वह झाड़ा महाजन को लगता है, महाजन का मन एकदम शांत हो जाता है और वह बाबा की मूर्ति के सामने हाथ जोड़कर वैसे ही एक टक देखता रहता है और कहता है, बाबा मैं तेरा भक्त बन गया हूं, अब मुझे ऐसे ही अपने दरबार में बुलाते रहना। सभी लोग मंदिर से बाहर आ जाते हैं, लेकिन जब महाजन को ढूंढते हैं तो पता चलता है महाजन अभी तक बाहर नहीं आया है। इस पर महाजन की पत्नी वापस से मंदिर के अंदर जाकर महाजन को बुलाती है, चलिए अब चलने का समय हो गया है, नहीं तो शाम को घर पहुंचते पहुंचते बहुत देर हो जाएगी। महाजन ना चाहते हुए भी वहां से उठकर चला जाता है। अब तक उसके हाथ वैसे ही जैसे बाबा के सामने उसने जोड़ रखे थे, जुड़े हुए थे। महाजन की आंखें लगातार आंसुओं की धारा बरसा रही थी। महाजन किसी से भी कोई बात नहीं कर रहा था, सिर्फ ओम श्री श्याम देवाय के मंत्र उसके मुख से निकलते जा रहे थे। महाजन पूरे रास्ते में ना खाना खाता है ना पानी पीता है। घर आने के बाद भी वह लगातार ओम श्री श्याम देवाय के जयकारे ही लगाता रहता है। अब तो महाजन के मुख पर हर पल बस बाबा श्री श्याम जी के जयकारों की गूंज सुनाई पड़ती है। बीतते बीतते वक्त बीता, ग्यारस का दिन था। महाजन को कहीं से पता चला आज काफी सारे भक्त उसके यहाँ से श्याम बाबा के दर्शनों के लिए जा रहे हैं। महाजन भी अपनी गाड़ी लेकर वहां पहुंच जाता है। देखता है काफी सारे भक्त वहां पर हैं। कुछ लोग हाथ जोड़े खड़े हुए थे, कह रहे थे हम भी जाना चाहते हैं, लेकिन कोई साधन नहीं बन पा रहा और ना उनके पास जाने के लिए पैसे हैं। यह सब देखकर महाजन अपने एक मित्र को फोन करता है और वहां पर एक बस मंगवा लेता है और जोर से श्री श्याम बाबा का जयकारा लगाते हुए बस के पास पहुंचकर कहता है, जिस किसी श्याम भक्त को बाबा श्याम के दरबार में हाजिरी लगाने के लिए सच्चे मन से जाना है और जिसके पास जाने के लिए पर्याप्त साधन और पैसे नहीं है, वह इस बस में आकर बैठ जाए। महाजन की बात सुनते ही जैसे वहां पर भक्तों में खुशी की लहर दौड़ पड़ती है। जो वास्तव में गरीब और असहाय थे वह लोग उस बस में सवार होने लग जाते हैं। देखते ही देखते बस पूरी तरह से भर जाती है। महाजन फिर भी तसल्ली कर लेता है कि कहीं कोई और व्यक्ति तो नहीं छूट रहा जो श्याम बाबा के दरबार में हाजिरी लगाना चाहता है। जब पूरी तरह से महाजन को तसल्ली हो जाती है कि सभी लोग उस गाड़ी में सवार हो गए हैं, महाजन अपनी गाड़ी से अपने परिवार के साथ आगे आगे चल पड़ता है और बाबा के दरबार में पहुंचकर बाबा से हाथ जोड़कर कहता है, बाबा तूने मुझे इतना सामर्थ्यवान बनाया है तो मैं तेरे भक्तों को कैसे वहां पर छोड़कर आ सकता था। बाबा इसी तरह अपनी कृपा मुझ पर बनाओ ताकि मैं और ज्यादा भक्तों को आपके दरबार में ला सकूं। देखते ही देखते महाजन का कारोबार बहुत ज्यादा बढ़ने लग जाता है। महाजन और ज्यादा धनवान हो गया। अब महाजन की इज्जत भी और ज्यादा बढ़ गई। सभी लोग उसको श्याम भक्त के नाम से जानने लगे। वह हर किसी की मदद करने लग गया था। जब भी देखता कि कोई व्यक्ति बाबा के दरबार में जाना चाहता है लेकिन उसके पास कोई व्यवस्था नहीं बन पा रही है, तो महाजन खुद अपनी तरफ से उसके लिए पूरी व्यवस्था करवा देता, बाबा के दरबार में आने और जाने तक की। देखते ही देखते पांच से छह साल गुजर गए। महाजन का कारोबार अब बहुत ज्यादा बढ़ गया था। ग्यारस का दिन था। महाजन को आज बाबा के दरबार में जाना था। पूरे परिवार को कह देता है, तैयार हो जाओ, हमें निकलना है। परिवार वाले अपनी तैयारी में लग जाते हैं। महाजन भी अपनी यार दोस्त को फोन पर बताता है, जो अभी चलना चाहता है वह चलने के लिए तैयार हो जाए। आसपास में भी किसी से पूछना हो पूछ ले, हम लोग चलेंगे।
तभी महाजन के पास उसके मैनेजर का फोन आता है और वह बताता है, साहब आज एक बहुत बड़ा व्यापारी व्यापार के लिए हमसे मिलने के लिए आ रहा है। अगर आप उससे नहीं मिलेंगे तो यह व्यापार हमारे हाथ से निकल जाएगा। वह सिर्फ आज आधे घंटे तक के लिए हमसे मिलना चाहता है। आप कहें तो मैं उसको बुला लेता हूँ, या आप बताओ मुझे क्या करना चाहिए। महाजन थोड़ा सोच विचार में पड़ जाता है, लेकिन कहता है, मैनेजर साहब आप उससे मीटिंग कर लेना, मुझे बाबा के दरबार में जाना है और मैंने सबको बोल दिया है जाने की तैयारी करने के लिए। अब अगर नहीं गया तो थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन उधर से मैनेजर की आवाज़ आती है, साहब अगर आप व्यापारी से नहीं मिले तो यह व्यापार हमारे हाथ से निकल जाएगा जो हमें बहुत ज़्यादा मुनाफा दे सकता है। रही बाबा के दरबार में जाने की बात, तो दरबार में तो आप बाद में भी जा सकते हैं, मीटिंग करने के बाद। महाजन को लगता है मैनेजर कह तो सही रहा है, आधे घंटे की ही तो बात है, मैं मिल लेता हूँ फिर निकल जाएंगे। अपनी गाड़ी से जाना है, इसलिए ज़्यादा सोचने वाली भी ज़रूरत नहीं है कि समय पर वापस नहीं आ पाएंगे या कुछ और है। महाजन मैनेजर को कह देता है, ठीक है तुम उसको बुला लो, मैं तब तक दफ्तर में आ जाता हूँ। महाजन घर पर बोल कर चला जाता है कि एक मीटिंग है, मैं वह मीटिंग करके आता हूँ, उसके बाद हम लोग बाबा के दरबार के लिए निकल जाएंगे। महाजन दफ्तर जाता है। जिस व्यापारी को आना था वह व्यापारी आकर महाजन से मीटिंग करता है। मीटिंग में कागजी कार्रवाई करते करते और बात करते करते महाजन को पता ही नहीं चला कि शाम हो चुकी है। आखिरकार महाजन का एक दोस्त उसके दफ्तर में आता है। दफ्तर आकर कहता है, भाई तूने हम सबको जाने के लिए तैयार कर लिया, हम सब तेरा इंतजार कर कर के थक गए, लगातार फोन कर रहे हैं, तुम फोन भी नहीं उठा रहे हो और देखते देखते अब शाम हो गई है, अब तो हम निकल भी नहीं पाएंगे। अच्छा होगा हम अगली ग्यारस का इंतजार करते हैं। महाजन अपने दोस्त की बात सुनकर चौंक पड़ता है। घड़ी की तरफ देखता है तो शाम के सवा सात हो गए थे। महाजन की आंखों से आंसू बहने लग जाते हैं। महाजन सोचता है, आज मेरे से कितना बड़ा पाप हो गया, मैंने मेरे साथ साथ कितने और लोगों को बाबा के दरबार जाने से वंचित कर दिया है। महाजन मन ही मन बाबा से माफी मांग रहा होता है। महाजन वापस अपने घर आता है। सभी परिवार वाले महाजन से बहुत नाराज थे कि आज आपने जाने के लिए तैयार करवा दिया, लेकिन गए भी नहीं। महाजन सबसे माफी मांगता है। अब आज की रात महाजन की कैसी बीतेगी, यह एक कल्पना है।
उस कल्पना को महाजन के सपने के रूप में आपको सुना रहा हूं मित्रों। रात हुई। रात होने के बाद महाजन खाना पूरी तरह से नहीं खा पाता है और अपराध बोध में बिस्तर तक जाता है। यहाँ पर उसे नींद आ जाती है। अब वह सपना शुरू होता है। सुनिएगा मित्रों, बहुत गौर से। महाजन बिस्तर से उठ रहा है, लेकिन उससे उठा नहीं जा रहा। लगातार कोशिश करने के बाद भी महाजन बिस्तर से नहीं उठ पाता। महाजन के घर वाले महाजन को डॉक्टर से चेकअप करवाते हैं। पता चलता है महाजन को पैरालिसिस का अटैक हुआ है, जिसके चलते दोनों पैर उसके काम करना बंद कर गए हैं। अब वह अपने पैरों पर चल नहीं पाएगा। महाजन सुनकर जोर जोर से रोने लग जाता है। महाजन कहता है, बाबा, मैंने इतना बड़ा पाप कर दिया कि मेरे को मेरे कर्मों की सजा मिल गई और मेरे दोनों पैर खराब हो गए हैं। मैं अब तक आपके दरबार आता रहा, लेकिन अब मैं आपके दरबार में कैसे आ पाऊंगा? व्हील चेयर पर बैठा बैठा महाजन सोच रहा होता है। तभी उधर से एक डाकिया निकल रहा होता है। डाकिया को अपने पास बुलाता है। भाई, मेरा एक पत्र तुम्हें मेरे बाबा के दरबार तक पहुंचाना है। क्या तुम वह पत्र पहुंचा दोगे? बदले में मैं तुम्हें तुम्हारी मेहनत का पूरा फल दूंगा। डाकिया कहता है, मैं तो पूरी तरह से बेकार बैठा हूँ, इधर उधर घूमता रहता हूँ, चिट्ठी पत्री अब किसी की आती ही नहीं। इंटरनेट का जमाना है, लोग मोबाइल फोन से ही बातें कर लेते हैं, जूम मीटिंग से आमने सामने मिल भी लेते हैं। मेरा तो काम बचा ही नहीं, मैं तो पूरी तरह से फ्री बैठा हूँ। सेठ जी, आप मुझे किराया भाड़ा दे दीजिए, मैं आपका पत्र स्वयं लेकर चला जाऊंगा। महाजन पत्र में अपनी पूरी बात लिख देता है और डाकिए को दे देता है। साथ ही डाकिए को हजार रुपए भी देता है और कह देता है कि आने जाने का किराया आपका दो सौ रुपये लगेगा, बाकी के आठ सौ रुपये में आप अपना नाश्ता और खाने का इंतजाम कर लेना। फिर भी यदि कोई कमी रह जाती है तो मुझे आकर बता देना, मैं आपको और पैसे दे दूंगा। डाकिया चला जाता है। यह सारी घटना सपने में ही चल रही है। बाबा के दरबार में पहुंचकर महाजन का पत्र बाबा को पढ़कर सुनाता है। बाबा भी उसे एक पत्र लिख देने को कहते हैं। उस पत्र में बाबा कहते हैं कि भक्तों की भूल चूक मैं हमेशा माफ कर देता हूं। तूने तो वैसे भी अपने कर्म को बड़ा समझा, इसलिए कर्म करने चला गया। बस तेरे से भूल यह हुई कि तूने उन सभी भक्तों को भी रोक लिया जिसको तूने तैयार किया था। किंतु कोई बात नहीं, मैं जल्द ही तुम्हें अपने दरबार में बुला लूंगा।
डाकिया वापस महाजन के घर आ जाता है। शाम के चार बजे थे। महाजन बाहर बालकनी में ही बैठा था। डाकिए को अपने घर की तरफ आता देखकर महाजन जल्दी जल्दी व्हील चेयर को नीचे उतारने वाली सीढ़ियों की तरफ ले जाता है और जोर जोर से घर वालों में से किसी को बुलाता है कि अरे कोई सुनता है, मुझे नीचे तक उतार दो। डाकिया मेरे बाबा का संदेशा लेकर वापस आ रहा है। मैं डाकिए का स्वागत करना चाहता हूं, लेकिन कोई भी महाजन की आवाज नहीं सुनता है। ऐसा लग रहा था जैसे घर पर उस समय कोई नहीं है। महाजन किसी के आने का इंतजार नहीं कर पाता और आखिरकार अपनी व्हील चेयर को सीढ़ियों की तरफ दौड़ा देता है। लेकिन जैसे ही पहली सीढ़ी पर व्हील चेयर आती है, महाजन सीढ़ियों से गिरता हुआ नीचे पहुंच जाता, जहां पर उसे काफी सारी चोटें आ जाती हैं। लेकिन फिर भी महाजन चल खड़े होने की कोशिश करता है। उधर डाकिया गेट पर आ चुका था। महाजन कहता है, रुको भक्त, मैं आ रहा हूं। और महाजन लगातार उठने की कोशिश करता रहता है। बाहर से दरवाजे पर पहुंच चुके डाकिये की आवाज आती है, हारे के सहारे की। अंदर से महाजन जोर से चिल्लाता है, जय। और जैसे ही यह जयकारा महाजन लगाता है, वह खड़े होने की कोशिश करता है और देखता है कि वह अपने पैरों पर खड़ा हो जाता है। अपने पैरों पर खड़ा हुआ देख महाजन जोर जोर से जयकारे लगाने लगता है, हारे के सहारे की जय। लगातार जयकारे ऊंची ऊंची आवाज में महाजन लगाता रहता है। तभी महाजन की पत्नी महाजन को पकड़ लेती है और कहती है, आपको क्या हो गया, आप इतनी जोर जोर से बाबा के जयकारे लगा रहे हैं। महाजन आंख खोलता है और देखता है वह बिस्तर पर था। रात के दो बज चुके थे। वह पूरा सपना अपनी पत्नी को बताता है और बाबा का नाम लेते लेते सो जाता है। मित्रों, इसी प्रकार बाबा की बहुत सारे हकीकत के किस्से हैं, आपके पास इसी तरह लेकर आता रहूंगा। बोलिए श्री श्याम बाबा की जय।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी, अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।